देखिए, आम आदमी पार्टी को एक वरदान मिला है कि जो भी आम आदमी पार्टी को धोखा देगा उसको जनता बुरी तरीके से चुनाव में हराएगी, राजनीति उसकी खत्म हो जाएगी। एक नहीं, अनेक उदाहरण उठा के देख लीजिए आप। कोई कोई तो मुख्यमंत्री बनने बीजेपी में चला गया था। तो इसलिए इतिहास उठा के देख लीजिए, जो भी आम आदमी पार्टी छोड़ के बीजेपी में गया उसकी राजनीति खत्म हो गई।
दोस्तों नमस्कार। आज 13 जुलाई है और आज 13 जुलाई को भारत के सात राज्यों की 13 विधानसभाओं के जो चुनाव हुए थे, उपचुनाव, उनके परिणाम आ गए। विधानसभाओं के उपचुनाव के जो परिणाम आए हैं आज, ये खासकर इंडिया गठबंधन, कांग्रेस, इन सबको फील गुड कराने वाले हैं। लोकसभा चुनाव के बाद, यानी कि जो 4 जून को लोकसभा का चुनाव का परिणाम आया था, जिसके अंदर की भारतीय जनता पार्टी अब की बार स्पष्ट बहुमत से दूर रह गई, बीजेपी को बहुमत नहीं मिला। सीट तो 240 सांसद तो बन गए, लेकिन दो सौ तिहत्तर बहत्तर का जो जातुई आंकड़ा था उससे बीजेपी दूर रह गई थी। और उसके बाद में ये पहली परीक्षा थी जिस परीक्षा के अंदर एनडीए और भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक तरह से बुरा संदेश लेकर के आई। आज जिन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ उसके अंदर पश्चिम बंगाल की चार विधानसभा की सीटें हैं। पश्चिम बंगाल की उन चार में से तीन विधानसभा की सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के विधायक हुआ करते थे और एक सीट पर तृणमूल कांग्रेस के थे। अब जब वहां का चुनाव परिणाम आया तो वहां पर दीदी ने बीजेपी का खेला कर दिया। जो खेला दीदी तो खेला करती है। आपको ध्यान होगा 2022 का वो विधानसभा चुनाव जिसमें खूब खेला होवे खेला होवे चलता था, और अब विधानसभा के उपचुनाव में भी खेला हो गया। यानी कि ममता बनर्जी की पार्टी जो है वहां पर उसने भारतीय जनता पार्टी को ऐसा सबक सिखा दिया जो वहां पर पिछले दिनों चला था, संदेश खाली और तमाम बातें जो चली थी, उन सबको अगर ये कहें कि मतदाताओं ने दरकिनार कर दिया और दीदी को ताकत दे दी। अगला जो राज्य है वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की तीन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ था। मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि पश्चिम बंगाल का जिक्र तो वैसे बहुत जरूरी है। वहां पर जो टसल चलती है सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, बीजेपी और टीएमसी के बीच में, राज्यपाल तक जैसा पद वहां पर एफआईआर करवाने जाता है, राज्यपाल ने मानहानि तक का मामला बनवा रखा है, तो इसलिए वहां का मामला दिल्ली और पश्चिम बंगाल ये दो ऐसे राज्य हैं जहां पर कि बीजेपी और वर्सेस जो पार्टी है, चाहे वहां टीएमसी और यहां आम आदमी पार्टी, जहां टसल चलती रहती है।
हिमाचल प्रदेश का जिक्र इसलिए कि लोकसभा चुनाव से पहले जो एक राज्यसभा की सीट के लिए चुनाव हुआ था, जिसके अंदर की अभिषेक मनु सिंघवी चुनाव हार गए थे कांग्रेस कैंडिडेट के तौर पर, भारतीय जनता पार्टी ने वहां खेला कर दिया था। और हुआ यह था कि एक बार तो सुक्खू की सरकार पूरी तरह से डामाडोल हो गई थी, लेकिन राजनीति के बाजीगर निकले सुक्खू अपनी सरकार तो बचा गए। उसके बाद में जो विधानसभा के उपचुनाव हुए, लोकसभा चुनाव में तो भले ही एक भी सीट नहीं जीत पाई चार में से कांग्रेस, लेकिन विधानसभा के जो उपचुनाव हुए उसके अंदर कांग्रेस का बेहतरीन प्रदर्शन रहा। और आज जिन तीन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ, जहां पर कि तीनों निर्दलीय विधायक भाजपा में चले गए थे, उन तीन में से दो सीटें भारतीय जनता पार्टी से मैं ये कहूंगा कि छीन ली, क्योंकि निर्दलीय विधायक भाजपा में चले गए थे और कांग्रेस के दो विधायक जीत गए। सुक्खू की धर्मपत्नी भी चुनाव जीत गई और एक नालागढ़ से चुनाव जीत गए। तीसरी सीट हमीरपुर, वहां से भारतीय जनता पार्टी के शर्मा जी जरूर चुनाव जीते, आशीष शर्मा, वो भी मात्र लगभग 1500 वोट से। तो यानी कि जो देवभूमि हिमाचल प्रदेश पहाड़ों का जो इलाका है, पहाड़ी क्षेत्र है, उसने भी भारतीय जनता पार्टी को गच्चा दे दिया, भारतीय जनता पार्टी को सबक सिखा दिया इस चुनाव के अंदर। अगला जो भी पहाड़ी राज्य है, अगला राज्य है उत्तराखंड। पुष्कर उत्तराखंड पुष्कर सिंह धामी वहां के मुख्यमंत्री हैं। जब विधानसभा का चुनाव हुआ था, पुष्कर सिंह धामी, जब आम चुनाव हुआ था आज से दो साल पहले, तो पुष्कर सिंह धामी खुद तो चुनाव हार गए थे विधानसभा का, बाद में उपचुनाव से जीते, लेकिन बीजेपी की सरकार बनी थी। अब हाल ही में जो वहां पर लोकसभा के चुनाव हुए, उत्तराखंड के अंदर क्लीन स्वीप किया भारतीय जनता पार्टी ने। लेकिन अब जो दो विधानसभा सीटों पर चुनाव हुआ, एक तो हुआ मंगलौर, उत्तराखंड की मंगलौर विधानसभा सीट, और दूसरा विधानसभा का उपचुनाव हुआ बद्रीनाथ, और दोनों विधानसभा सीटें यहां पर भी भारतीय जनता पार्टी हार गई। दोनों सीटें यहां कांग्रेस जीत गई। करतार सिंह भड़ाना जो फरीदाबाद के नेता हैं और जो राजनीतिक रूप से अगर मैं उनको कहूं कि प्रवासी हैं, हर चुनाव में उनका झंडा डंडा सूबा स्टेट सीट सब बदल जाती है, कल्चर बदल जाता है। कई राज्यों की परिक्रमा करते हुए उत्तराखंड पहुंचे थे, लेकिन उत्तराखंड के अंदर वो बात बनी नहीं। मैंने एक वीडियो आपको आपके साथ शेयर किया था कुछ समय पहले कि मुर्तजा कहा जाता है वहां पर, मूर्तियां वहां पर जो जाते हैं तो बाहर से गए थे। करतार सिंह भड़ाना को भारतीय जनता पार्टी ने पार्टी में शामिल कराया, टिकट दिया, चुनाव हार गए। और जो दूसरी सीट थी बद्रीनाथ, वो सीट पहले बीजेपी के कब्जे में थी। वहां से भारतीय जनता पार्टी की विधायक थी, उनका निधन हो गया था, उपचुनाव हुआ तो वहां पर भी कांग्रेस जीत गई। यानी कि पहाड़ के अंदर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के अंदर जहां क्लीन स्वीप हो गया था लोकसभा चुनाव में, विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने को कांग्रेस ने बड़ी सीधी चुनौती दे दी और पाँच में से चार विधानसभा सीट, यानी कि हिमाचल प्रदेश की तीन में से दो और उत्तराखंड की दो की दो सीटें जीत ली। मध्य प्रदेश के अंदर एक विधानसभा सीट पर उपचुनाव हुआ था, उस सीट को ज़रूर भारतीय जनता पार्टी ने जीत लिया। तो इस लिहाज से भारतीय जनता पार्टी के हाथ में दो ही सीटें आई, एक मध्य प्रदेश की और दूसरी हमीरपुर हिमाचल प्रदेश की। मध्य प्रदेश के भी जो विधायक बने वो पहले कांग्रेस छोड़ करके भाजपा में गए थे, विधायक से उनका इस्तीफा हो गया था, उनको टिकट मिला मात्र पंद्रह चौदह सौ वोटों से वो चुनाव तो जीत गए। अब अगर अगले आपकी बात करूँ अगले स्टेट की, तो फिर वो डीएमके वाला है तमिलनाडु, वहाँ पर तो स्टालिन साहब का सिक्का चल ही रहा है अभी। इन सबको देखते हुए तेरह में से ग्यारह सीट भारतीय जनता पार्टी हार गई। पंजाब का जिक्र भी जरूर करना पड़ेगा। पंजाब की जो जालंधर सीट थी, जालंधर विधानसभा, जालंधर पश्चिम, जालंधर वेस्ट, वहाँ पर चुनाव जीत गए आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट। यहाँ आम आदमी पार्टी का नेता ही चुनाव जीते थे शीतल अंगुराल। विधानसभा का जो चुनाव हुआ था दो साल पहले, उस चुनाव में जीते थे आम आदमी पार्टी के नेता। लोकसभा चुनाव से पहले उन्होंने पार्टी छोड़ दी और वो चले गए भारतीय जनता पार्टी में, लेकिन बीजेपी में उन जाने के बाद हार गए और सैंतीस हजार वोटों से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीती आम आदमी पार्टी। दमादम हो गए। संजय सिंह तो सामने आए और संजय सिंह ने कह दिया आम आदमी पार्टी के नेता ने कि जो हमें छोड़ के जाएगा उनका यही हशर होगा। आप सुन भी सकते हैं संजय सिंह ने क्या कहा।
देखिए, आम आदमी पार्टी को एक वरदान मिला है कि जो भी आम आदमी पार्टी को धोखा देगा उसको जनता बुरी तरीके से चुनाव में हराएगी, राजनीति उसकी खत्म हो जाएगी। एक नहीं अनेक उदाहरण उठा के देख लीजिए आप। कोई कोई तो मुख्यमंत्री बनने बीजेपी में चला गया था, अपनी सीट नहीं बचा पाया। तो इसलिए इतिहास उठा के देख लीजिए, जो भी आम आदमी पार्टी छोड़ के बीजेपी में गया उसकी राजनीति खत्म हो गई। रिंकू गए, चुनाव हार गए, ये शीतल गया, ये भी चुनाव हार गया। तो इसलिए आम आदमी पार्टी एक परिवार है, सब लोग साथ में रहिए, मिलजुल कर रहिए, संकट के समय में एक साथ रहिए, बड़ी से बड़ा लड़ाई हम लोग जीतेंगे। तो इसलिए ये जो चुनाव हुआ था ये बीजेपी ज्वाइन करने की वजह से हुआ था। पंजाब के मुख्यमंत्री ने पूरी मेहनत की वहाँ रह के अपने मंत्रियों विधायकों के साथ, एक एक कार्यकर्ता लगा, भगवंत मान जी लगे, तो सारे लोगों ने मेहनत करके वहाँ की सीट जिताई और ये बड़ी जीत है, अड़तीस हजार वोटों से जो जीत हुई है ये कोई छोटी जीत नहीं है। इसलिए पंजाब के मुख्यमंत्री को, एक एक कार्यकर्ता को, आम आदमी पार्टी को मैं हृदय से इस बड़ी जीत के लिए बधाई देना चाहता हूं और अपने कार्यकर्ताओं को और अपने साथी विधायकों, सांसदों, मंत्रियों को एक ही संदेश देना चाहता हूं, संकट का वक्त है, मिलजुल कर रहिए, सारी लड़ाइयां हम लोग जीतेंगे, बड़ी से हो बड़ी लड़ाइयां हम लोग जीतेंगे।
तो यानी कि जो तेरह तारीख को तेरह विधानसभा सीटों के रिजल्ट आए, इसके अंदर भारतीय जनता पार्टी का तेरह हो गया, दो सीटें केवल जीत पाए। कल ही महाराष्ट्र के अंदर एमएलसी का चुनाव हुआ था, विधान परिषद का, और वहां पर भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन है महायुति, उसने नौ सीटें जीत ली, जबकि पास उनके पास जीतने का जुगाड़ आठ का था। यानी कि जहां जहां मैनेजमेंट की बात आती है वहां तो भाजपा का जुगाड़ फिट हो जाता है, लेकिन इस उपचुनाव के अंदर आज बीजेपी को झटका लगा और इंडिया गठबंधन को काफी फील गुड हुआ। इवन आप जो बिहार की विधानसभा सीट थी वहां पर इंडिपेंडेंट चुनाव जीत गए, एनडीए गठबंधन वहां भी हार गया। हालांकि बीमा भारती भी हार गई, जो विधायक थी, विधायक की छोड़ करके जेडीयू छोड़ के वो जेडीयू छोड़ा था और जनता दल में चली गई थी आरजेडी में, चुनाव वो भी नहीं जीत पाई और वहां से इंडिपेंडेंट चुनाव जीत गए। यानी कि जो चुनाव परिणाम है ये संदेश है, ये संदेश है बिहार के लिए संदेश है, नीतीश कुमार जी के लिए, एनडीए के लिए कि थोड़ा संभल के चलें, तो आरजेडी के लिए भी संदेश है कि आप भी अपने आप को इतना आसानी से आगे आने वाला मत समझें। अगर मैं पश्चिम बंगाल की बात करूं तो यह संदेश है कि वहां जलवा कायम है दीदी का। अगर मैं बात हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की करूं तो भारतीय जनता पार्टी के लिए सीधा संदेश है कि वहां का जो रास्ता है पहाड़ की डगर आगे कठिन है। और पंजाब के अंदर भले ही आम आदमी पार्टी लोकसभा चुनाव में तो तीन सीट जीत पाई थी, लेकिन विधानसभा का जो उपचुनाव हुआ इसके अंदर आम आदमी पार्टी जीती और यहां पर कांग्रेस के लिए मंथन का विषय है कि उनके कैंडिडेट तीसरे स्थान पर आ गए। यानी कि इस लोक विधानसभा के उपचुनाव ने जिस पर कि सभी की निगाहें थी, जहां एनडीए, मोदी, बीजेपी और इस तमाम नेतृत्व को बता दिया कि अगला सब कुछ सोच समझ कर रहें, और इंडिया गठबंधन को फील गुड तो कराया, लेकिन उसको भी बता दिया जगह जगह पर कि आपको भी देखना पड़ेगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्योंकि अब अगले तीन महीने में देश की तीन प्रमुख राज्यों के विधानसभा चुनाव हैं, महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड, और इसके साथ उत्तर प्रदेश के अंदर दस विधानसभाओं के उपचुनाव भी होने हैं। इन सब में आने वाले चुनाव के अंदर स्थिति क्या होगी? इंडिया और एनडीए गठबंधन यहां भी आमने सामने रहेंगे और या फिर कोई पार्टी किसी की टूट फूट का फायदा लेकर के अपना बेहतर कर सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।